नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किले से लड़कियों की शादी की न्यूनतम आयु में बदलाव के संकेत दिए हैं। इसे लेकर लोगों में चर्चा शुरू हो गई है। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि जल्द ही लड़कियों की शादी की न्यूनतम उम्र 18 साल से बढ़ाकर 21 साल हो सकती है। बता दें कि सरकार लड़कियों की शादी की उम्र में बदलाव कर मातृत्व मृत्यु दर में कमी लाना चाहती है। मोदी सरकार ऐसा इसलिए भी कर सकती है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वैवाहिक बलात्कार से बेटियों को बचाने के लिए बाल विवाह पूरी तरह से अवैध माना जाना चाहिए। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में 13 अगस्त से ही लो प्रेशर सिस्टम बना हुआ है, जो बंगाल झारखंड से होते हुए छत्तीसगढ़ की ओर बढ़ रहा है। विभाग के अनुसार इसका असर झारखंड में 17 अगस्त तक देखने को मिलेगा। 18 अगस्त से मौसम सामान्य होने की उम्मीद है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर किसानों को खेत में नहीं जाने की सलाह दी है। लोगों को बहुत जरूरी नहीं होने पर घरों से बाहर नहीं जाने, वर्षा और मेघ गरज के दौरान पेड़ के नीचे नहीं छिपने की सलाह दी है। झारखंड के चार मेडिकल कॉलेज के नाम बदले। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार ने राज्य के चार मेडिकल कॉलेजों के नाम बदल दिए हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मोराबादी मैदान में आयोजित समारोह को संबोधित करते हुए यह घोषणा की। श्री सोरेन ने पलामू मेडिकल कॉलेज को अब Medini Rai medical college, Hazaribagh medical college को शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज, धनबाद स्थित पाटलिपुत्र मेडिकल कॉलेज को शहीद निर्मला महतो मेडिकल कॉलेज, जबकि दुमका मेडिकल कॉलेज को फूलो झानो मेडिकल कॉलेज कर दिया है। झारखंड में आज तीन सौ इक्यासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से अठासी, पूर्वी सिंहभूम अठहत्तर, देवघर इक्यावन, रामगढ़ सत्ताईस, बोकारो तेईस, सरायकेला बाईस, गुमला सोलह, साहेबगंज तेरह, सिमडेगा बारह, कोडरमा ग्यारह, दुमका नौ, हजारीबाग सात, गोड्डा छः, खूंटी पाँच, जामताड़ा चार, पलामू तीन, पाकुड़ तीन, चतरा एक, गिरिडीह एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या तेईस हज़ार उनसठ है, जबकि चौदह हज़ार सात सौ तीन लोग स्वस्थ हुए और दो सौ चौवालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छब्बीस लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ सोलह है, जबकि उन्नीस लाख अठारह हज़ार छिहत्तर लोग स्वस्थ हुए और इक्यावन हज़ार पैंतालीस की मृत्यु हुई है। भारत में नए केस अंठावन हज़ार एक सौ आठ मिले, जबकि संतावन हज़ार चार सौ चार लोग स्वस्थ भी हुए हैं। रविवार को चौदह की मौत हुई, जो पूर्वी सिंहभूम से पाँच, रांची से तीन, पश्चिमी सिंहभूम से दो, धनबाद से एक, गुमला से एक, कोडरमा से एक, पलामू से एक की मृत्यु हुई है। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची दो हज़ार सात, पूर्वी सिंहभूम सत्रह सौ चालीस, बोकारो एक सौ सतहत्तर, चतरा एक सौ चौंतीस, देवघर एक सौ इकसठ, धनबाद तीन सौ छप्पन, दुमका छियानवे, गढ़वा दो सौ चार, गिरिडीह दो सौ चौवालीस, गोड्डा संतावन, गुमला एक सौ पचहत्तर, हजारीबाग तीन सौ उनतीस, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ इक्यानवे, सिमडेगा एक सौ तिरानवे, सरायकेला तीन सौ पच्चीस, साहिबगंज एक सौ इक्यासी, रामगढ़ दो सौ पैंतालीस, पलामू तीन सौ बानवे, पाकुड़ इकतालीस, लोहरदगा एक सौ आठ, लातेहार दो सौ सत्रह, कोडरमा तीन सौ तेईस, खूंटी तीन सौ एक, जामताड़ा संतावन। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि पर उन्हें नमन किया। अलग झारखंड राज्य का गठन करने वाले पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की दूसरी पुण्यतिथि पर झारखंड ने उन्हें याद किया। कई दलों के नेताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि दी है। सूबे के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने भी प्रधानमंत्री को नमन किया है। उन्होंने रविवार को ट्वीट किया, देश के पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि पर शत शत नमन। बोकारो से कोलकाता एवं पटना के लिए शुरू होगी सीधी उड़ान, मुख्यमंत्री। बोकारो से कोलकाता एवं पटना के लिए सीधी उड़ान सेवा जल्द ही शुरू हो जाएगी। कोलकाता एवं पटना के बीच हवाई सेवा शुरू करने के लिए रूट को स्वीकृति भी दे दी गई है। बोकारो एयरपोर्ट का निर्माण कार्य प्रगति पर है। उम्मीद है कि अगली साल 2021 में यहां से विमान सेवाओं का परिचालन शुरू हो जाएगा। इतना ही नहीं, रांची स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट का विस्तारीकरण भी किया जाएगा। महेंद्र सिंह धोनी का एक फेयरवेल मैच रांची में हो, Hemant Soren. झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren और पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी को युवाओं का प्रेरणा स्रोत बताया है। Hemant Soren ने तो उनके लिए रांची में एक फेयरवेल मैच कराने का खुला प्रस्ताव भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड को दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा, मैं मानता हूं हमारे माही का एक फेयरवेल मैच रांची में हो, जिसका गवाह पूरा विश्व बने। रांची में 18 अगस्त को चलेगा 20 केंद्रों पर rapid antigen test mass drive अभियान। रांची जिला में 20 केंद्रों पर rapid antigen test mass drive चलाया जाएगा। इस दौरान सभी केंद्रों पर रांची जिला प्रशासन द्वारा भेजी गई मेडिकल टीम मौजूद रहेगी। रांची जिला के लोग अपने पास के केंद्र पर पहुंचकर अपना संक्रमण टेस्ट सैंपल जमा करवा सकते हैं। इसके लिए उपायुक्त छवि रंजन के निर्देशानुसार अलग अलग केंद्रों पर पदाधिकारी की प्रतिनियुक्ति भी की गई है। भाजपा की राजनीति का शिकार हुए धोनी, इरफान अंसारी। जामताड़ा से कांग्रेस के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान एवं पूरे विश्व में भारत का नाम रोशन करने वाले महेंद्र सिंह धोनी के अचानक संन्यास लेने पर अपनी प्रतिक्रिया में कहा है कि वह भाजपा की राजनीति का शिकार हुए हैं। अभी माही में काफ़ी क्रिकेट बचा है। वे पूरी तरह से शारीरिक और मानसिक रूप से फिट हैं। धोनी के रिटायरमेंट पर साक्षी ने किया भावुक पोस्ट। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने स्वतंत्रता दिवस की देर शाम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कह दिया।
इसके बाद रांची के लोग social media site Instagram, Facebook और ट्विटर पर उनकी पुरानी तस्वीरें पोस्ट कर उनकी पारियों को याद करा रहे हैं। वहीं धोनी की पत्नी साक्षी धोनी ने उनके रिटायरमेंट को लेकर एक पोस्ट किया। साक्षी धोनी ने यह पोस्ट इंस्टाग्राम पर किया। यह काफ़ी भावुक करने वाला है। विधानसभा अध्यक्ष ने द हॉक आईएएस पत्रिका का विमोचन किया। झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने रविवार को अपने आवासीय कार्यालय में द हॉक आईएएस नामक मैगजीन का विमोचन किया। झारखंड कैडर के आईएएस अबू इमरान भी विमोचन के कार्यक्रम में सम्मिलित थे। इस मैगजीन का निदेशक एवं संपादक एम ए हक है। रांची उपायुक्त ने अधिकारियों के साथ बैठक कर दिए कई दिशा निर्देश। रांची में 18 अगस्त को होने वाले रैपिड एंटीजन मास टेस्टिंग कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए रविवार को उपायुक्त छवि रंजन ने अधिकारियों के साथ एक महत्वपूर्ण बैठक की। श्यामा प्रसाद मुखर्जी सभागार में आयोजित बैठक में रैपिड एंटीजन मास टेस्टिंग के लिए प्रतिनियुक्त सभी ऑफिसर्स को आवश्यक दिशा निर्देश दिया। उपायुक्त रंजन ने कहा कि rapid antigen mass test drive को सफल बनाने के लिए ऑफिसर बनाए गए हैं। सभी ऑफिसर अपने संबंधित क्षेत्र के लोगों का टेस्ट करवाना सुनिश्चित करेंगे। हेल्थ आईडी की योजना आम लोगों के लिए महत्वपूर्ण। प्रकाश पटवारी, देश के हर नागरिक को हेल्थ कार्ड दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर इस बात की घोषणा की है। इसकी सराहनीय राष्ट्रीय सनातन एकता मंच के प्रदेश महामंत्री प्रकाश पटवारी ने की है। उन्होंने कहा कि स्वतंत्रता दिवस पर प्रधानमंत्री ने लोगों को इस रूप में एक बड़ी सौगात दी है। यह योजना आम लोगों के लिए बेहद महत्वपूर्ण होगी। उन्होंने कहा कि देश के हर नागरिक के स्वास्थ्य संबंधी सारी जानकारी उस हेल्थ कार्ड में समाहित होंगी। मेदिनीनगर में विशेष जांच अभियान शुरू। कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव एवं रोकथाम को लेकर पलामू जिला प्रशासन एवं स्वास्थ्य विभाग कटिबद्ध है। इसे लेकर कई पहल किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में रविवार को मेदिनीनगर नगर निगम क्षेत्र के विभिन्न वार्डों के मोहल्लों एवं चौक चौराहों के समीप विशेष कैंप का आयोजन किया गया। कैंप में एएनएम एवं स्वास्थ्य कर्मियों की प्रतिनियुक्ति की गई थी। इनकी मदद से आम जनों को कोरोना का सैंपल लिया गया और ऑन स्पॉट जांच के बाद संबंधित व्यक्तियों की रिपोर्ट से अवगत कराया गया। रघुवर दास ने अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि पर उन्हें नमन किया। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जी की पुण्यतिथि पर पुष्पांजलि अर्पित कर नमन किया। उनके बाद जमशेदपुर के भगत सिंह चौक पर कोरोना महामारी से बचने के लिए मास्क वितरण का शुभारंभ किया। इस अवसर पर उन्होंने रविवार को कहा कि जिस सांस्कृतिक राष्ट्रवाद और आत्मनिर्भर भारत की कल्पना अटल जी की थी, आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में वे सपना पूरा हो रहे हैं।
कांग्रेस ने धरोहर नाम से एक वीडियो श्रृंखला की शुरुआत की। झारखंड कांग्रेस ने कहा है कि देश की आज़ादी के लिए अपने संघर्षों, इतिहास और राष्ट्र निर्माण में योगदान को लेकर धरोहर नाम से एक वीडियो श्रृंखला की शुरुआत की गई है। पार्टी के सभी नेता कार्यकर्ताओं सोशल मीडिया पर इस वीडियो को शेयर करेंगे और नई तथा युवा पीढ़ी को कांग्रेस व देश की आज़ादी के संघर्ष के बारे में बताएंगे। कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे ने बताया कि आज़ादी के पहले और आज़ादी के बाद देश ने एक लंबी यात्रा की है। शारीरिक शिक्षकों का 18 अगस्त से होगा प्रशिक्षण। झारखंड के सरकारी स्कूलों के शारीरिक शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जाएगा। इसके लिए शारीरिक साक्षरता कार्यक्रम की शुरुआत सोमवार को की जाएगी। राष्ट्रीय badminton coach Pullela Gopichand video conferencing के माध्यम से ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम का शुभारंभ करेंगे। बता दें कि ऑनलाइन प्रशिक्षण 18 अगस्त से दिया जाना शुरू होगा, जो कि 17 अक्टूबर तक चलेगा। Hemant Soren ने चेतन चौहान के निधन पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व खिलाड़ी व उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री चेतन चौहान के निधन पर गहरा दुख व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने रविवार को उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा कि परमेश्वर उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे। धनबाद में सात, बागमारा में आठ समेत सत्ताईस कंटेनमेंट जोन में कर्फ्यू। एसडीओ धनबाद, बागमारा, झरिया, गोविंदपुर, टुंडी, बलियापुर, पुटकी में संक्रमित व्यक्ति के मिलने के बाद उपायुक्त सह अध्यक्ष जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार धनबाद उमाशंकर सिंह के निर्देश पर अनुमंडल पदाधिकारी ने पॉजिटिव व्यक्ति के निवास स्थान को एपी सेंटर चिन्हित करते हुए कंटेनमेंट जोन एवं बफर जोन में निर्माण कर तत्काल प्रभाव से अगले निर्देश तक कर्फ्यू लगाने का आदेश दिया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.